तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. भाई पहले ही बता रहा हूं, इस वीडियो के अंदर बहुत सारी अपडेट्स है, लाइक बहुत दिन बाद ऐसे खजाना मिला है मुझे अपडेट्स का। तो आज वीडियो के अंदर हम लोग बहुत कुछ डिस्कस करने वाले हैं। Brock Lesnar Vs Omos, क्या इसको लेके कुछ अलग प्लान्स हैं या फिर यही मैच होगा, ये हम लोग जानेंगे। साथ में Roman Reigns का एक Wrestlemania पोस्टर निकल के सामने आया है जो कि काफ़ी ज़्यादा नोटेबल है, दिखाने वाले हूँ आखिर क्या है उसमें इंटरेस्टिंग। साथ में batista होने वाले हैं इंडक्ट हॉल ऑफ फेम 2023 में हो चुका है कंफर्म, और भी बहुत सारी अपडेट्स है वीडियो के अंदर। आप लोग वीडियो को देखें बिल्कुल एंड तक, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दे, फॉलो कर ले मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, दोनों के लिंक आपको मिलेगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम लोग बातों को शुरू कर लेंगे Roman Reigns से। तो भाई Roman Reigns का एक Wrestlemania पोस्टर जो है निकल के सामने आए। अभी रिसेंटली WWE ने एक ग्राफिक दिखाई थी Wrestlemania की, उसमें रोमन का एक पोस्टर था एंड उसमें एक गजब की चीज़ नोटिस की गई है। ये क्लियरली विजिबल नहीं है, लेकिन अगर थोड़ा ध्यान से आप लोग देखोगे तो शायद दिख जाएगा। और मैं वीडियो में लगाऊंगा ये फोटोग्राफ तो इसमें क्वालिटी और ख़राब हो जाएगी, तो चांसेस कम है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर है क्या। ये जो पोस्टर है यहाँ पर सबसे नीचे जो नीचे क्रेडिट्स लिखे गए हैं हॉलीवुड थीम पे, यहाँ पे डायरेक्टेड बाय विंस मैकमैन, जी हाँ डायरेक्टेड बाय विंस मैकमैन यहाँ पे लिखा गया है। अब विंस मैकमैन कंप्लीट कंट्रोल के अंदर अभी तक नहीं थे, बट इससे मालूम चल रहा है कि जो Roman Reigns and Cody Rhodes का मैच है Wrestlemania के अंदर, इसमें विंस की ही इन्वॉल्वमेंट है, डायरेक्ट विंस मैकमैन ही कर रहे हैं इस चीज़ को। तो ये बहुत मैसिव चीज़ है जो कि नोट करी जा रही है। आपके थॉट्स क्या हैं इसके ऊपर आप लोग कमेंट करके बता सकते हो। आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करते हैं batista की, द एनिमल की। Wrestlemania 35 में WWE से रिटायर होने के बाद batista साल 2020 में इंडक्ट होने वाले थे हॉल ऑफ फेम में, बट because of pandemic, वो जो भी कुछ सीन हुआ कोविड का, उस वजह से batista इंडक्ट नहीं हुए। उन्हें क्राउड के सामने ये मोमेंट चाहिए था। अभी फाइनली 2023 Wrestlemania 39 जो कि हॉलीवुड थीम्ड होने वाला है, इस Wrestlemania से होने वाले पहले हॉल ऑफ फेम के अंदर batista इंडक्ट होंगे। ये अपडेट निकल के सामने आ चुकी है, कंफर्म बता दिया गया है कि जो batista है वो लीड करेंगे इस साल की हॉल ऑफ फेम सेरेमनी को। मेन इंडक्टी वो हैं, उसके बाद अभी बाकी के अनाउंसमेंट्स होंगे धीरे धीरे। तो Wrestlemania से पहले जो hall of fame induction ceremony होगी इस बार, इसको लीड करने वाले हैं batista. लास्ट टाइम अंडरटेकर ने करा था, इस बार जो है लास्ट टाइम अंडरटेकर नहीं करा था ना, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो, तो इस बार करेंगे batista. हाँ अंडरटेकर ने करा था, इस बार batista करेंगे। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Dominik की। तो गाइस डोमिनिक मिस्टीरियो को लेकर अपडेट है। अभी काफ़ी सारे लोग पूछ भी रहे थे कि भाई Dominik एंड रे मिस्टीरियो की फ्यूड का क्या हुआ, तो मैंने कुछ महीनों पहले ही आपको बताया था कि WWE इसको होल्ड कर रही है Wrestlemania के लिए। तो अब ये फ्यूड वापस से रीस्टार्ट हो रही है एंड Dominik जो है आने वाले SmackDown में आ, आपको अपीयर होते हुए देखने को मिल जाएंगे। Dominik की अपीयरेंस होगी एंड उसके बाद Wrestlemania के अंदर Dominik और रे मिस्टीरियो का मैच होगा। तो ये वाले मैच की बिल्ड होगी आगे जाके, मतलब अभी Dominik आने वाले SmackDown में आपको अपीयर होते हुए देखने को मिल जाएंगे। तो इनकी फ्यूड दोबारा से होने वाली है कंटिन्यू। बात करते हैं गाइस हम लोग John Cena की। तो John Cena का WWE return Monday Night Raw return हो चुका है कंफर्म, ये तो मैंने आपको कल रात को ही बात बता दी थी। ऐसे में John Cena ने अपने रिटर्न के ऊपर रिएक्शन दिया है। John Cena की तरफ से जो है एक ट्वीट निकल के सामने आया है, ये आप लोग देख सकते हो अपने स्क्रीन के ऊपर। सीना कहते हैं, from the streets of Melbourne straight to Boston to see my WWE family, thank you TD Garden for allowing me to be part of a can't miss WWE Raw on the road to WrestleMania. यहाँ पे कहना John Cena का कि डायरेक्ट मेलबर्न से, यानी कि वहाँ पे इनकी शूटिंग चल रही है, शूटिंग कंप्लीट करके डायरेक्ट वहाँ से सीधा इधर WWE में आ रहे हैं मंडे नाइट रॉ के लिए, अपनी WWE फैमिली को देखने के लिए, बेसिकली wrestlemania के लिए। ये सीना ने ट्वीट करके बताया है, अपने रिएक्स-, रिटर्न के ऊपर रिएक्शन दिया है। काफ़ी सारे लोग काफ़ी अप्रिशिएट कर रहे हैं सीना को कि भाई ये कहते हैं लॉयल्टी, देखो WWE से कितना लॉयल है। एंड एक दूसरी तरफ रॉक है जो कि आ नहीं सकते हैं एक छोटे से मैच के लिए, मतलब मैच तो बड़ा है लेकिन थोड़ा सा छोटा सा टाइम नहीं निकाल सकते हैं, ये लोगों का कहना है। बाकी ऑस्टिन थ्योरी ने भी मंडे नाइट रॉ के बाद ये चीज़ कंफर्म कर दी है कि वो John Cena को welcome करने के लिए काफ़ी ज़्यादा तैयार हैं। तो सब कुछ सॉर्टेड दिख रहा है, सीना वर्सेस थ्योरी कंफर्म है। बात करते हैं गाइस हम लोग Demon Balor की। तो अभी ये भी कंफर्म है भाई कि फिन बैलर एंड एज का मैच होगा wrestlemania के अंदर। बताया जा रहा है कि हेल इन अ सेल मैच हो सकता है। कुछ टाइम पहले रूमर्स थी कि रॉयल रंबल के अंदर हेल इन अ सेल मैच होगा Demon Balor और एज का, लेकिन वो चीज़ें हुई नहीं। तो डेव मेल्टजर जो हैं, अ, इसको ही डिस्कस करते हैं, इसकी बात करते हैं। एंड डेव मेल्टजर कहते हैं कि देखो रॉयल रंबल के अंदर ये मैच होने वाला था लेकिन नहीं हुआ, तो अब उन्हें लगता है कि wrestlemania के अंदर भी जो मैच होगा वो Demon Balor से नहीं होगा, मतलब hell in a cell match हो सकता है लेकिन वो फिन बैलर और इनका हो सकता है एज का, उसमें शायद Demon Balor की इन्वॉल्वमेंट ना हो। ये बात कुछ कही है डेव मेल्टजर ने, हालांकि ये एक ओपिनियन है, पॉसिबली Demon Balor आ भी सकते हैं, पर्पल Demon Balor लोग कह रहे हैं जजमेंट डे की वजह से, तो मे बी हो भी सकता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू डेव मेल्टजर उनके ओपिनियन के हिसाब से may be Demon Balor appear होते हुए ना दिखे। बात करते हैं गाइस हम लोग Sami Zayn की। तो Sami Zayn ने ट्वीट किया था, अ, अभी रिसेंटली में एक कुछ, अ, एलिमिनेशन चैम्बर के बाद वाले फोटोग्राफ को शेयर करते हुए काफ़ी सारी फोटोज़ निकल के सामने आई थी उनके बैक की, जहाँ पे कि वो काफ़ी हैवीली इंजर्ड दिख रहे थे। जो मार्क्स थे भाई वो अटैक्स के वो काफ़ी ब्रूटल थे, जो स्कार्स थे वो काफ़ी ब्रूटल थे। तो इसको ही शेयर करते हुए कैप्शन लिखते हैं Sami Zayn एंड लिखते हैं some wounds might never heal, यानी कि कहते हैं कि कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कि शायद कभी भी नहीं, अ, हील होते हैं, यानी कि शायद उनसे हम कभी उभर नहीं पाते हैं। तो ये अपने बैक की बात नहीं कर रहे, बेसिकली ब्लड लाइन बिट्रायल की बात कर रहे हैं, धोखेधड़ी की बात कर रहे हैं। ये कुछ Sami Zayn ने बातें कही हैं अपने ट्वीट, अपने ट्वीट से, अपने ट्विटर पे। बात करते हैं wrestlemania के स्पेशल एंट्रेंसेस के बारे में। तो WWE WrestleMania 39 के अंदर स्पेशल एंट्रेंस प्लान कर रही है मल्टीपल सुपरस्टार्स के लिए। तो किसके किसके लिए भाई ये प्लान है वो देख लेते हैं, किसके किसके लिए प्लान है वो देख लेते हैं। तो ऐसे में भाई यहाँ पे जो, अ, प्लान है वो है Roman Reigns के लिए कि Roman Reigns की स्पेशल एंट्रेंस होगी, कोडी रोड्स की होगी, दोनों मेन इवेंट में, तो दोनों की स्पेशल एंट्रेंस होगी। लोगन पॉल की एंट्रेंस स्पेशल होगी, ब्रे वायट की होगी जहाँ पे कि लाइव थीम परफॉर्म किया जाएगा। आस्का के साथ भी सेम सीन होने वाला है, इनका भी जो थीम है वो बिल्कुल लाइव परफॉर्म होगा। उसके बाद रिया रिप्ली के साथ भी सेम सीन है, इनका भी थीम लाइव ही परफॉर्म होगा। एज की बात करें तो इनके लिए भी सेम डिस्कशन थी कि इसका किया जाए या फिर नहीं करा जाए, तो वो पहले डिस्कशन हुई है लेकिन अभी कुछ सॉर्टेड नहीं है। लेकिन हाँ स्पेशल एंट्रेंस एज की भी हो सकती है स्पेशली क्योंकि शायद ये इनका आखिरी wrestlemania हो सकता है एज एन एक्टिव रेसलर, इसीलिए। बात करते हैं आखिरी अपडेट के बारे में जो कि है भाई Brock Lesnar एंड Omos से ये क्या हो गया, ब्रॉक वर्सेस omos क्या ये मैच wrestlemania में होने वाला है? आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनना क्या कुछ सीन है। तो आज मंडे नाइट रॉ के अंदर omos ने बिल्कुल ओपनली चैलेंज कर दिया brock lesnar को। एंड डब्ल्यू डब्ल्यू एडवर्टाइज कर रही है कि क्या brock lesnar आने वाले रॉ में अपीयर होके omos का चैलेंज एक्सेप्ट करेंगे wrestlemania के लिए। तो ये कुछ डब्ल्यू डब्ल्यू डायरेक्शन दिखा रही है। अब ऐसे में क्या डब्ल्यू डब्ल्यू सही में सीरियस है इस मैच को लेके? तो डेव मेल्टजर का कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू के प्लान से Omos versus Lesnar for WrestleMania and इधर Bobby Lashley versus Bray Wyatt for WrestleMania, ये प्लान है। That means कि सही में W W Omos versus Lesnar consider कर रही है। लेकिन दूसरी तरफ न्यूज़ ज़ेरो यानी कि ज़ेरो न्यूज़ वगैरह का कहना है कि यहाँ पे कोई स्वर्व हो सकता है, डब्ल्यू डब्ल्यू शायद कुछ ध्यान वगैरह भटका रही है, क्योंकि omos वर्सेस brock lesnar ये एक अनएक्सेप्टेबल मैच है, लोग इसे एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे हैं कि ये मैच हो कैसे सकता है। मैं भी उनमें से एक हूँ, मैं मान ही नहीं सकता कि ये मैच हो, लेकिन अगर हो रहा है तो मैं लेजिट कह रहा हूँ कि डब्ल्यू डब्ल्यू को उससे पहले ही लेसनर को रिटायर कर देना चाहिए। omos से मैच करा रहा हूँ भाई, इस पर तो मैं बहुत लंबी वीडियो बना के बोलना चाहता हूँ, इसीलिए उस वीडियो के लिए सेव कर रहा हूँ मैं, फिलहाल ज़्यादा नहीं बोलूँगा। लेकिन हाँ, आ, कुछ सोर्सेज का कहना है, फिफ्टी परसेंट सोर्सेज का कहना है कि ये कोई ट्विस्ट है, एंड इधर डेव मेल्टजर का कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू एक्चुअली में सीरियस है इस मैच को लेके, एंड wrestlemania के अंदर वो लोग जा रहे हैं omos वर्सेज लेसनर और इधर बॉबी लैशली वर्सेस ब्रे वायट। तो भाई कुछ ट्विस्ट एंड टर्न्स भी हो सकते हैं, देखते हैं क्या होता है। बाकी इसके ऊपर पर्टिकुलर वीडियो मैं बनाऊंगा तो उसमें अच्छे से डिस्कस करूंगा, यहाँ पे मैं ज़्यादा कुछ बोलना नहीं चाहता हूँ। आप अपने थॉट्स बता देना जरूर से कमेंट करके, लेकिन हाँ ये डिसअपॉइंटिंग जरूर है, ये मैं इतना बता देता हूँ। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, फॉलो कर लेना आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पे, दोनों के लिंक आपको मिलेगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। मिलते हैं अपने नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।